नमस्कार आप देखरें इंसाइडर लाइब मेरा नाम है काजलतिकवारी नवादा लोकस्वासीट से भाजपा के बिबेक ठाकूर ने जीत दर्च कर ली है इनके मुकाबले में राजद के स्रोवन कुमार खड़े थे जिन्हें हार का सामना करना पड़ा नवादा सीट के लिए पहले चरण में 19 अप्रेल को मतदान हुआ था नवादा में इस बार राजद सुप्रीमो लालुप्रसाद यादों के प्रियोग ने मुकाबले को त्रिकोणिय बना दिया था भुमिहार और यादो बहुल लोकसभा शुत्र में मुख्य मुकाबला राजद और भाजपा के विश्था नवादा शुत्र में भाजबा के बिवेट ठाकुर और राजद के स्रोवन कुमार आमने सामने थे हलाकि निर्दलिय बिनोध यादो और गुंजन कुमार ने मैदान में उतर कर मुकाबले को रोचक बना दिया था वही इस सीट से 2009 के लोगसभा शुनाव में भाजपा प्रत्याशी भोला सिंग को 1,30,608 वोट मिले थे और लोजपा के प्रत्याशी बिना देवी को 95,691 वोट मिले थे इसके बाद 2014 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी गिरी राज सिंग को 3,90,248 वोट मिले थे जबकि राजप के प्रत्याशी राजबला प्रशाथ को 2,50,90 वोट मिले थे वही सबसे अंतिम लोगसभा यानि 2019 के चुनाव में लोजपा से चंदन सिंग को 4,95,684 वोट मिले थे और इनके निकर्टम प्रतिद्वन्दी राजप के प्रत्याशी विभादेवी को 3,47,612 भार अभोट मिले थे बहराल आपका इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यबाद